हेलो प्यारे बच्चो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है गुरुकुल प्रिशर यूट्यूब चैनल पे सो बच्चो हम चैप्टर नमबर वन कौडिलेटरल्स को स्टेडी कर रहे थे और लास्ट क्लास के हंदर हमने exercise 1b के question number 128 को study कियाता उनको समझाता हूँ आपे so I hope आप सभी को questions सच्चे से clear हो गए है so चलिए आज की क्लास के अंदर हम question number 9 से शुरू करते हैं so चलिए देखते है question number 9 को so question number 9 में हमें आपे given है find x and y in the following parallelograms so यहाँ पे आपको three parallelograms given है और इन में आपको क्या करना है x and y की value को find करना है तो देखे जैसा मैंने आपको previous class के अंदर भी बताया था कि आपको question solve करने से पहले यहाँ पे parallelogram की properties मालूम होनी चाहिए अगर आपको वो मालूम है then तभी आप questions को solve कर पाओगे because without property हम यहाँ पे questions को solve नहीं कर सकते हैं so चलिए move करते है questions पे तो ninth question first part हम यहाँ पे बात करते हैं तो सबसे first हमें क्या given है कि जो यह figure है हमारा जो coordinate पे लेना यह हमारा क्या है parallelogram है अब आप सभी को मालूम है कि जो parallelogram होता है उसकी जो opposite sides होती है वो parallel होती है और साथ साथ वो equal भी होती है तो अगर यहाँ पे मैं side लेता हूँ इस parallelogram के अंदर अगर मैं side लेता हूँ कौन सी AB side लेता हूँ तो AB के parallel कौन सी side है हमारी DC side है तो मैं आप सिंपली क्या लिख सकता हूँ that AB parallel to DC and ABCD is a parallelogram यह भी मैं हाँ पे mention कर सकता हूँ ABCD is a parallelogram now अब यह एक अगर parallelogram है AB parallel है DC के that means अगर मैं हाँ पे क्या करता हूँ अगर मैं हाँ पे इस angle को अगर मैं one mark करता हूँ so यह हमारा क्या हो गया angle C है basically इसको मैंने आपे mark किया one so angle one और जो यह angle B होगा जो 60 degree है कर हमें given है तो यह दोनों क्या होंगे यह दोनों मारे adjacent angles हो जाएंगे तो मैं आपे simply क्या लिख सकता हूँ मैं आपे simply लिख सकता हूँ angle B plus angle one these are adjacent these are adjacent angles so यह दोनों adjacent angles हो जाएंगे and are supplementary और यह क्या होंगे हमारे supplementary भी होंगे supplementary का meaning सभी को मालूम है supplementary का meaning होता है equals to 180 degree that means angle B और angle 1 अगर मैं दोनों को add करता हूँ angle B plus angle 1 so यह हमारा कितना हो जाएगा 180 degree हो जाएगा now अब आप सभी को आपे angle B की value given है 60 degree है plus angle 1 is equals to 180 degree so angle 1 की value कितनी आ जाएगी हमारी 180 degree minus 60 degree तो यह हो जाएगा हमारा 120 degree so angle 1 हमारे पास यहाँ पर क्या आ गया है 120 degree आ गया है now next point देखते हैं हम यहाँ पर अब हम देखते हैं दूसरा pair जो हमारी opposite sides है parallelogram की उसका दूसरा pair देखते हैं अगर हम यहाँ पे तो यहाँ पे दूसरी side समय क्या given है वो है हमारी BC and AD so BC and AD यह भी दोनों क्या हैं यह भी दोनों एक दूसरे के parallel है so मैं simply आपे क्या लिख सकता हूँ BC is parallel to AD BC किसके parallel है AD के parallel है और ऐसे same मैं आपे क्या लिख सकता हूँ अब यह दोनों गर parallel है so जो angle 1 है angle 1 हमारा किसके equal हो जाएगा x के equal हो जाएगा और angle 1 की value कितनी है 120 that means x की value भी कितनी हो जाएगी 120 हो जाएगी अब ऐसा क्यों लिखा मैंने क्योंकि दो parallel lines है और इनके बीच में हमारा यह कौन सा angle बन रहा है यह हमारा आपे बन रहा है corresponding angle so इस राजे हमारा पास क्या आजाएगी हमारे पास x की value आजाएगी तो यह हमारा क्या हो गया आपे corresponding angle हो गया है now अब हमारे पास किसकी value में find करनी है to 180 degree में लिक सकता हूँ so angle 1 और अगर मैं y को add कर दूँगा तो यह 180 degree के को लोगा क्यों क्यों क्योंकि यह हमारे क्या बन रहे है यह बन रहे हमारे linear pair linear pair of angles तो यहाँ पर यह हमारे बन रहे है linear pair of angles now angle 1 की value हमने find की थी अभी पीछे 120 degree थी तो यहाँ से मैं angle y की value क्या कर सकता हूँ find कर सकता हूँ तो y की value आ जाएगे हमारी 180 degree माइनस 120 degree so y की value हमारे आ गई यहाँ पर 60 degree तो y हमारा किसके equal हो गया 60 degree के equal हो गया है और x हमारा किसके equal हो गया 120 degree के equal हो गया है so I hope आपको यह question अच्छे से समझ में आ गया है now अब देखिए आप एक और method से y की value को क्या कर सकते है find कर सकते है अब वो कौन सा method है हमारा second so second method है हमारा आपर alternate angles तो basically मैं आपर यह भी लिख सकता हूँ angle y is equals to 60 degree direct में लिख सकता हूँ क्यों क्योंकि यह हमारा आपर क्या बना रहे है यह हमारा आपर alternate angles भी बना रहे है because alternate angles क्यों बोल रहा हूँ मैं आपर because a b किसके parallel है a b हमारी dc के parallel है तो इसी लिए हमारा क्या हो जाएगा इसी लिए यह जो हमारा 60 degree है angle b और angle x यह दोनों एक दूसरे एक्वल होंगे so आप यहाँ पर कोई भी method use कर सकते हैं इनको solve करने के लिए या फिर आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं opposite angles की property यूज कर सकते हैं so जो angle b है वो angle d के एक्वल होगा तो यह भी 60 degree हो जाएगा now अभी एक linear pair बन रही है हमारी तो यहाँ से x की value हमारी 120 आ जाएगी so आप इस method से भी इसको solve कर सकते हैं so I hope आप से भी कोई first part अच्छे से clear हो गया है so चलिए now अब हम move करते हैं second part पे so second part में again हमारे पास यहाँ पे क्या given है एक parallelogram given है so second part में भी हमें बोला गया है कि यह जो ABCD है हमारा यह हमारा क्या है एक parallelogram है so सबसे first आप mention कर देंगे कि जो ABCD है हमारा parallelogram है that means हम यहाँ पे parallelogram की properties को क्या करेंगे use करेंगे next हमें यहाँ पे diagonals भी given है AC and BD so अगर यह parallelogram है जो AB है वो parallel होगी किसके DC के and इन दोनों के बीच में क्या present है diagonal present है AC and BD यह दो diagonals हमारे यहाँ पे present है now अब आपको यहाँ पे क्या बोला गया है आपको यहाँ पे angle ABD angle ABD की value आपको given है कितनी value है यहाँ पे 50 degree है so यह जो value है angle ABD तो यह आपको कितनी value given है आपके 50 degree given है so यह किसके equal होगा angle BDC के equal हो जाएगा तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ angle ABD is equals to angle BDC is equals to 50 degree अब ऐसा क्यों लिखा मैंने क्योंकि यह हमारे क्या बन रहे हैं alternate angles बन रहे है alternate angles because angles किसके बीच में यह parallel lines के बीच में है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यह एक Z बन रहा है तो हमेशे याद रहा है जब कभी भी दो parallel lines और Z बन रहा हो तो जो यह interior angles होंगे न हमारे इनको हम बोलेंगे alternate interior angles और इन दोनों की value क्या होगी हमारी equal होगी now next अब हम बात करते हैं आप एक triangle की तो अब हम यह आप एक triangle लेते हैं suppose मैंने आप एक कौन सा triangle लिया मैंने लिया triangle DOC तो यह suppose करो हमारा O point है तो अगर मैं अब यह triangle लेता हूँ तो इस triangle के अंदर हमें यह angle 100 degree है यह angle अभी हमने find किया 50 degree हो गया तो अब हम यहां से किस की value find कर सकते हैं x की value find कर सकते हैं तो मैं simply mention करूँगा in triangle DOC triangle DOC मैंने आप लिया और इस triangle के अंदर जो angle DOC है plus angle OCD plus angle CDO तो इनका sum कितना हो जाएगा हमारा 180 degree हो जाएगा क्यों तो यहां पर मैं simply mention कर दूँगा by angle sum property angle sum property तो आप सभी को मालूम है जो triangle होता है triangle की जो angle sum property होती है हमारी वो कितनी होती है 180 degree होती है now value put करते हैं so DOC की value हमारे पास है 100 degree C OCD हमारे पास है X and CD O यह भी हमने find किया यह कितना है हमार पास 50 degree है equals to 180 degree तो यह आ जाएगा X plus 150 degree is equals to 180 degree so X की value हमारे क्या आ जाएगी यह यह यहाँ पर हो जाएगा 180 degree minus 150 degree तो X की value हमारे पास आ जाएगी यहाँ पर 30 degree तो इस तरह से आपको first किसकी value find करनी है X की value find करनी है अब देखिए आपके पास यहाँ पर X की value आ गई है अब आपको क्या करना है Y की value को find करना है सो चलिए देखते हैं हम y की value कैसे find करेंगे सो अब देखें यहाँ पर अगर मैं लेता हूँ angle d o a सो चलिए देखते हैं angle d o a हमारा कहाँ पर है सो अगर मैं angle लेता हूँ d o a that means यह angle हो गया और angle d o c that means यह 100 degree हो गया तो आप देख सकते हैं यह दोनों angle है की straight line पर है that means ही क्या बनाएंगे आपे linear pair of angles बनाएंगे तो मैं आपे simply क्या लिख सकता हूँ simply मैं आपे mention कर सकता हूँ angle d o a plus angle d o c is equals to 180 degree how linear pair linear pair of angles यह simply आप linear pair mention कर सकते हैं so angle d o a की value हमारे पास आ जाएगी so यहाँ पर मैं d o c की value पुट करूँगा 100 degree equals to 180 degree so angle d o a यह आ जाएगा हमारे पास 180 degree minus 100 degree तो यह value हमारे पास आ गए यहाँ पर 80 degree so यह value हमारे यहाँ पर आ गई है 80 degree so अब देखें यहाँ पर हमारे पास एक triangle है triangle कौन सा है यह a o d तो मैं इस triangle को हमार कर सकता हूँ a o d तो इस triangle के अंदर आपको दो angles की value मालूम है third angle आपका y है तो आप उसकी value को find कर सकते हैं by angle sum property तो simply आप मैं mention करूँगा in triangle triangle a o d by angle sum property angle sum property so angle sum property का मैं यूज करके यहाँ पर लिख सकता हूँ angle a o d plus angle o d a plus angle d a o is equals to 180 degree so a o d की value हमारी है we find कि हमने 80 degree आई o d a हमारा क्या है y है and d a o यह हमें given है 40 degree is equals to 180 degree so 80 plus 40 यह हमारा हो जाएगा 120 equals to 180 degree so y की value हमारी क्या आजाएगी 180 degree minus 120 degree equals to 60 degree तो यह हमारा पास यहाँ पर किसकी value आगई है y की value आगई है so I hope आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया है second part तो यह x की value आ गई है 30 degree and y की value आ गई है हमारी 60 degree so I hope आप सभी को second part अच्छे से clear हो गया है so चलिए अब हम move करते हैं third part पर so third part में हमें आपे क्या given है हमें again यहापे एक parallelogram given है और इस parallelogram में हमें आपे again x and y की value को find करना है so चलिए देखते हैं हम कैसे find करेंगे तो सबसे first time mention करते हैं जो भी data में आपे given है तो सबसे first time mention करेंगे so third part हमने आपे solve कर रहे है so a, b, c, d is a parallelogram so a, b, c, d हमारा क्या है यह हमारा एक parallelogram है so parallelogram है that means यहाँ पे क्या होगा जो हमारी a, b है a, b, किसके parallel हो जाएगी वो जाएगी हमारी d, c के parallel but d, c हम आपे given नहीं है so हम आपे इसको mark कर सकते हैं हमारी c point हो गया और यह हमारा d point हो गया तो यह a-b किसके parallel हो गई? dc के parallel हो गई and then यहाँपे मैं क्या mark कर सकता हूँ? इसको और इसको मैं आप एंगल मार कर सकता हूँ इसको suppose angle one mark किया मैंने इसको angle two mark किया so अब अगर हमारे पास यहाँपे a-b céu है वो dc के parallel है that इंगल टू है वो किसके खुल हो जाएगा 80 दिग्री के के खुल हो जाएगा और यह डिग्सर इक्वल हो गई है क्यों क्यों मैं आपपे अंगल टू देखता हूं और वाई देखता तो आप देख सकते हैं यह दोनों एक straight line पर present है तो that means इन दोनों का sum कितना हो जाएगा हमारा 180 degree हो जाएगा और यह क्या बनाएंगे linear pair बनाएंगे तो मैं हाँ पर क्या लिख सकता हूँ angle 2 plus y is equals to 180 degree क्यों? क्योंकि यह बन गए हमारे linear pair तो इनको मैं हाँ पर mention करूँगा simply linear pair तो अब हमारे पास यहाँ पर y की value कितनी आ जाएगी y की value आ जाएगी हमारी so 2 की value पुट करते हैं यहाँ पर 80 degree so यह हो जाएगा हमारा equals to 180 degree so y की value हमारे आ गए 180 degree minus 80 degree so यह हो गया हमारा यहाँ पर 100 degrees तो y की value आ गए हमारे पास यहाँ पर 100 degree अब अगर मैं angle 1 और angle 2 की अगर मैं बात करता हूँ तो angle 1 and 2 यह दोनों हमारे क्या है opposite angles है parallelogram के and आप सभी को मालूम है कि parallelogram में opposite angles क्या होते हैं equal होते हैं तो यहाँ पर मैं simply क्या mention कर सकता हूँ that angle 2 is equals to angle 1 क्यों opposite angles opposite angles of parallelogram तो यह हमारे opposite angles हैं किसके parallelogram के so that means angle 1 की value कितनी आ जाएगी हमारी 80 degree आ जाएगी so I hope आपको ए 3rd part भी अच्छे से clear हो गया है समझ में आ गया है आप से भी को so चलिए अब हम move करते हैं next part पे part number next question पे question number 10 so angle 1 हमारे पास 80 degree आ गया है अब हमें x और find करना है तो x अभी हमने find नहीं किया है आपे तो basically angle 1 और x ये दोनों क्या हो जाएंगे equal हो जाएंगे कैसे vertically opposite angle से vertically opposite angle की property से ये दोनों क्या हो जाएंगे एक दूसरे के equal हो जाएंगे that means x की value हमारे पास कितनी आ जाएगी 80 degree आ जाएगी so I hope आप सभी को question अच्छे से clear हो गया है समझ में आ गया है so चलिए बब move करते हैं next question question number 10 so question number 10 में हमें आपे कुछ figures given है and उन figures में हमें again क्या करना है x and y की value find कर लिए है so ये question number 10 है हमारा तो आप first figure देख सकते हैं तो first figure में हमें क्या given है एक rectangle given है तो आप सभी को rectangle की properties मालूम होनी चाहिए because बिना properties के आप कहाँ पे question solve नहीं कर पाएंगे so चलिए आपे solve करते हैं question को तो first part में हमें आप एक rectangle given है so आप simply mention कर सकते हैं आप कुछ properties को जो में आपे use करेंगे तो आप सभी को मालूं है rectangle के अंदर जो diagonals होते हैं वो एक दूसरे के क्या होते हैं equal होते हैं और साथ ही साथ वो एक दूसरे को bisect करते हैं bisect का मतलब है कि एक दूसरे को two equal parts में क्या करते हैं divide करते हैं तो simply आप मैं mention करूँगा इन अ रेक्टेंगल इन रेक्टेंगल A, B, C, D A, C is equals to B, D क्यों? क्योंकि ये हमारे होते हैं डाइगनल्स and डाइगनल्स क्या करते हैं? डाइगनल्स ओफ रेक्टेंगल bisect each other वो एक दूसरे को bisect करते हैं two equal parts में divide करते हैं तो इसका क्या मतलब हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि अगर मैं क्या लेता हूँ? half diagonal AC लेता हूँ तो वो half diagonal किसके equal होगा? B, D के equal होगा and यहाँ पे half को मैं क्या बूल सकता हूँ? यहाँ पे simply या तो मैं अगर मैं diagonal लेता हूँ AC तो EC का half या तो मैं OA बोल सकता हूँ या OC बोल सकता हूँ और B, D के half को मैं क्या बोल सकता हूँ? BO बोल सकता हूँ या OD बोल सकता हूँ that means अब ये diagonal जो है ना ये four equal parts में divide हो चुके हैं तो इसका मतलब क्या होगा? कि ये सारे parts हमारे क्या होंगे? एक दूसरे के equal हो जाएंगे तो यहाँ पे मैं simply mention कर सकता हूँ जो OC है वो OA के equal होगा और ये किसके equal हो जाएगा हमारा? OB के और ये किसके equal हो जाएगा? हमारा OD के equal हो जाएगा तो I hope आप सभी को अच्छे से समझ में आ गई है property यहाँ पे तो इनी property के basis पे अब हमें क्या करना है? question को आगे solve करना है तो अब देखें यहाँ पे हमारे पास triangle बन रहे है four triangles बन रहे हैं इसके अंदर figure के अंदर तो चलिए देखते हैं फर्स्ट हम triangle नहीं क्या पे DOC तो यह हमारा triangle है DOC तो इस triangle के अंदर अगर मैं बात देखता हूँ OD और OC की तो यह दोनों हमारे equal हो गई OD और OC हमारे क्या हो गई? equal हो गई और अगर दो sides equal होते हैं किसी triangle पे तो इसका मतलब क्या होता है? जो angle present होते हैं opposite जो angles होते हैं वो भी क्या होता है? equal होते हैं और यह triangle हमारा basically क्या बन जाएगा? ISO cells triangle बन जाएगा तो suppose करो यहाँ पे मैं मार्क कर रहा हूँ कि यह जो angle है यह angle हमारा 1 है और यह angle हमारा 2 है और 1 और 2 यह दोनों हमारे क्या हो जाएगे? equal हो जाएगे तो चलिए यहाँ पे mention करते हैं so यहाँ पे मैं simply क्या mention करूँगा? in triangle d o c so triangle d o c में o d किसके equal है? o c के equal है so angle 1 is equals to angle 2 angle 1 किसके equal हो जाएगा? angle 2 के equal हो जाएगा क्यों? so यह भी आपको reason यहाँ पे mention करना होगा so if sides are equal then opposite angles opposite angles are equal तो opposite angles भी हमारे क्या हो जाएगे? equal हो जाएगे now अब देखे एक triangle है so triangle में by angle sum property angle sum property so angle sum property का use करके यहाँ पे मैं क्या find कर सकता हूँ? मैं आपे 1 and 2 की value को find कर सकता हूँ तो यह हमारे पास आ जाएगा angle 1 plus angle 2 plus 100 degree is equals to 180 degree so angle 1 and 2 यह भी एक दूसरे के क्या है? equal है तो यानि कि मैं आपे angle 1 इसको और angle 2 को भी मैं angle 1 लिख सकता हूँ equals to 180 degree so यह हो जाएगा 2 angle 1 and red को मैं उधर लेके जाऊँगा तो यह हो जाएगा 180 minus 100 so यह आजाएगा angle 1 हमारे पास 80 upon 2 तो angle 1 की value आगे हमारी 40 degree so angle 1 और angle 2 दोनों equal है और यह दोनों किसके equal हो जाएगे? 40 degree के equal हो जाएगे so अब भी हमारे पास यहाँ पर angle 1 की value आचुकी है आप देखे जो angle 1 है हमारा और जो x है तो यह दोनों मिलके क्या बना रहे हैं? यह दोनों मिलके कौन सा angle बना रहे हैं? यह एक rectangle का angle बना रहे हैं और आप सभी को मालूम है कि जो rectangle होता है उसके जो सभी angles होते है वो हमारे right angle होते है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब मैं आपे क्या लिख सकता हूँ मैं simply आपे mention कर सकता हूँ x plus angle 1 is equals to 90 degree अब क्यों मैं 90 degree लिखूंगा यहाँ पे इसको because यह क्या है हमारा angles of a rectangle angle of a rectangle तो यह rectangle का angle है हमारे पास so 1 की value कितनी है 40 है हमारे पास equals to 90 degree तो x की value कितनी आ जाएगी 90 minus 40 degree तो यह हो जाएगी 50 degree तो x की value हमारे आ गी यहाँ पे 50 degree अब हमें किस की value find करनी है y की value find करनी है so अब देखे y को मैं आपे सीधा सा क्या लिख सकता हूँ y is equals to angle 2 क्यों? क्योंकि यह हमारा क्या है alternate angle है कौन से angles हैं हमारे आपे alternate angles है because दो parallel line के बीच में present है क्यों? क्योंकि आपको मालूम है कि rectangle में भी opposite sides क्या होती है parallel होती है हमारी so y की value कितनी आ जाएगी हमारी y की value आ जाएगी हमारी यहाँ पे 40 degree so I hope आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया first part सभी को clear हो गया है so चलिए अब हम move करते हैं आपे second part पे तो अब हम second part की बात करते हैं आपे तो second part में आपको again यहाँ पे क्या given है एक rectangle given है तो rectangle है that means opposite sides यहाँ पे parallel भी होंगी और equal भी होंगी तो मैं simply यहाँ पे लिखूंगा सबसे पहले ABCD is a rectangle तो यह हमारा क्या है एक rectangle है यहाँ पे तो इसका मतलब क्या हुआ अगर मैं side कौन से लेता हूँ DC लेता हूँ तो DC के parallel कौन से side होगी हमारी AB हो जाएगी ठीक है तो AB हमारी parallel हो गई तो अगर मैं आपे angle कौन से लेता हूँ angle DCA that means अगर मैं यह angle लेता हूँ और यह किस के equal होगा यह हमारा 68 degree के equal हो जाएगा that means angle CAB so DCA is equals to angle CAB अब ऐसा क्यों लिखा मैंने क्योंकि यह हमारे होंगे alternate angles तो यह हमारे यहाँ पे alternate angles है now value को put करते हैं अब हम यहाँ पे तो DCA यह है हमारा X plus का 36 degree और CAB कितना है हमारा 68 degree तो X की value आ जाएगी हमारे 68 degree minus 36 तो X की value हमारे आ गए यहाँ पे 32 degrees तो इस तरह से हमने यहाँ पे X की value find कर ली है आभ हमें किसकी value find करनी है Y की value find करनी है तो देखिए अब हम Y की value आपे कैसे find करते हैं तो अब देखिए आप सभी को मालूम है कि जो rectangle होते हैं उसके जो diagonal होते हैं वो एक दूसरे के equal भी होते हैं और साथ-साथ में वो एक दूसरे को क्या करते हैं, बाइसेक्ट भी करते हैं, तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पर मैं simply लिख सकता हूँ, अगर मैं triangle लेता हूँ, in triangle, triangle A, O, B, मैंने triangle A, O, B लिया, तो इस triangle के अंदर O, A, किसके equal है, वो भी के equal हो गया, तो यहाँ पर क्या होगा, अगर मैं same property को apply करूँगा, if sides are equal, if sides are equal, then opposite angles are also equal, तो opposite angles भी हमारे क्या हो जाएंगे, equal हो जाएंगे, तो that means, यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पर मैं simply mention कर सकता हूँ, कि जो angle O, A, B है, वो किसके equal हो जाएगा, angle O, B, A के equal हो जाएगा, तो यह किसके equal हो जाएंगे, दोनो 68 degree के equal हो जाएंगे, तो अब मैं हाँ पर angle some property लगाता हूँ, इस triangle के अंदर, तो यह हो जाएगा, Y plus 68 degree plus 68 degree equals to 180 degree, तो Y की value हमारे आजाएगे, यहाँ पर 180 degree minus, तो 68, 68 हमारा हो जाएगा, 136 degree और यहाँ जाएगी 44 degree, तो Y की value हमारे पास यहाँ पर क्या आगई है, 44 degree और गई है, तो I hope आप सभी को अच्छे से समझ में आ गया है, question भी, second part भी, तो चलिए अब हम move करते हैं, third part पे, so third part में this time हमें आपे क्या given है, हमें आपे square given है, that means हमें किसकी properties use करनी है, square की properties use करनी है, तो चलिए, देखते हैं, कौन-कौन सी property होंगी आप स्क्वाइर की, so square की properties हम सबसे पहले आपे use करेंगे, mention करेंगे, so third part हम यहाँ पे solve कर रहे हैं, so चलिए देखते हैं, third part को, so सबसे first हमारे पास यहाँ पे square है given अब की बार, quadrilateral, so PQRS is a square, PQRS क्या है हमारा ये एक square है, so square है, that means इसके सभी angles हमारे क्या हो जाएंगे, 90 degree के equal हो जाएंगे, that means अगर मैं आपे angle S लेता हूँ, so angle S हमारा क्या होगा, ये वाला जो angle है, ये वाला angle हमारा 90 degree के equal हो जाएगा, next अब आपको मालूम है, कि जो diagonal होते हैं, square के, वो क्या करते हैं, जो angles होते हैं, जिस angle से वो pass करते हैं, उस angle को वो bisect कर देते हैं, that means यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पर मैं simply mention कर सकता हूँ, कि जो Y है, Y क्या हो जाएगा, half हो जाएगा, किसका angle S का, क्यों half हो जाएगा, so simply मैं लिकूँँगा, let me map a diagonals of square, diagonals of a square, bisects, the interior angles, angles through which, through which it passes तो जिस भी एंगल से diagonal pass करेगा उस एंगल को वो two equal parts में divide कर देगा या आप बोल सकते हो उसको वो bisect कर देगा that means y की value क्या गए हमारी 1 upon 2 angle is कितना है 90 degree that means y हमारा कितना आ गया 45 degree आ गया तो ऐसे सबसे first हमने आपे y की value को कर लिया है now अब हम आगे move करते है so चलिए अब आगे हम देखते हैं आपे so आगे हम कैसे solve करेंगे इसको so हमें x की value find करनी है आपे now अब देखे जो x है हमारा x को मैं simply क्या लिख सकता हूँ so now अब देखे यहाँ पे हमारे पास यह triangle है यह हमारा एक triangle बन रहा है हाँ पे आप सभी देख सकते हैं इस triangle के अंदर हमें angle दिया हुआ 60 degree and इधर यह आप देख सकते हैं अगर मैं इस line को extend करता हूँ तो यह हमारे पास एक exterior angle आ गया that means जो यह exterior angle होगा हमारा अब आप सभी को मालूम है property triangle के अंदर कि जो exterior angle होता है वो किसके किसे मालूम चलेगा हमें यह मालूम चलेगा किस से alternate interior angle से तो अब देखे अगर y45 है हमारा तो that means यह angle पी कितना होगा 45 होगा तो यह angle पी कितना हो जाएगा हमारा 45 हो जाएगा कैसे by alternate angles alternate interior angle तो आप इस point को यहाँ पे o mark कर सकते हैं इसको आप यहाँ पे लिए सकते हैं a point तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं कि जो angle हमारा क्या होगा angle psq is equals to angle sq r और यह किसके एकवल हो जाएगा 45 degree के एकवल हो जाएगा और मैं आप ए reason लिख सकता हूँ alternate angles तो यह हमारे alternate angles हो जाएगे अब मैं हाँ पे ट्राइंगल लूँगा triangle o a q so इन triangle o a q में exterior angle is equals to sum of two opposite interior angles two opposite interior angles तो exterior angle हमारा यहाँ पे क्या है x है और opposite to opposite interior angle क्या हो गए हमारे 60 degree and 45 degree तो यह हमारे पास यहाँ पे value क्या आ गई 105 degree आ गई तो इस तरह से आपको क्या करना है आपे x की value को find करना है so I hope बच्चो आप से भी कोई third part भी अच्छे से समझ में आ गया है clear हो गया है now चलिए अब हम move करते हैं fourth part पे so fourth part में again हमारे पास यहाँ पे एक square given है और हमें किसकी value find करनी है x and y की value हमें find करनी है so चलिए देखते हैं कैसे find करेंगे आपे value को so fourth part so again मैं आपे क्या mention करूँगा यह हमारे पास square given है so PQRS PQRS is a square PQRS हमारा क्या है आप एक square है और A, B and C यह क्या है हमारे यह हमारे है mid points are the mid points अब mid points आपको मालूम है mid points का मतलब है कि जो दो equal part में divide करता है mid points on side तो A point कौन सी side पे हमारा PQ पे है B point हमारा कहां पे है PS पे है और C point हमारा कहां पे है QR पे है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब होता है कि जो PS है वो किसके equal है PQ के equal है और PQ किसके equal है QR के equal है तो यह हमारे पास यहाँ पे क्या है data हमें given है PS equals to PQ and PQ equals to QR because यह हमारी क्या है यह sides है square की और आप सभी को महलूम है कि square के अंदर सभी sides क्या होती है equal होती है that means इन दिनों sides का अगर मैं half half लेता हूँ तो वो भी क्या होगा वो भी एक दूसरे के equal हो जाएगा so यानि कि अगर मैं लिखता हूँ आपे half ps तो ये किसके equal होगा half pq के और ये किसके equal होगा half qr के so I hope आपसे भी को अच्छे से clear हो गया है समझ में आ गया है now आगे देखिए अब अगर मैं आपे triangle लेता हूँ कौन सा triangle लेता हूँ मैं pb a so ये हमारा triangle है pb a तो अगर मैं ये triangle लेता हूँ so in triangle pb a so अगर मैंने ये triangle लिया तो जो pb है वो हमारी किसके equal है p a के equal है and angle pb a will be equals to angle p a b so angle pb a किसके equal हो जाएगा p a b के equal हो जाएगा और ये दोनों किसके equal हो जाएगे x के equal हो जाएगे now अब आपको मालूम है जो angle हमारा कौन सा है a pb है ये हमारा 90 degree होगा क्यों क्योंकि ये क्या है हमारा angle of a square या angle in a square square का ये angle है हमारा तो इसलिए ये 90 degree के equal होगा तो मैं आपे simply लिख सकता हूँ by angle sum property x plus x plus 90 degree will be equals to 180 degree तो ये हो जाएगा 2x is equals to 180 degree minus का 90 degree तो हमारे पास यहाँ पे x की क्या value आ जाएगी 90 degree divided by 2 तो x की value आ गई हमारी यहाँ पे 45 degree तो इस तरह से आपको क्या find करना था है यहाँ पे x की value find करनी थी so I hope आप से भी कुछे से clear हो गया है now अब इसी तरह से मैं क्या लूँगा इसी तरह से मैं दूसरा triangle लूँगा a q c so ऐसी से मैं next triangle लूँगा है a q c so in triangle a q c so अगर मैंने triangle लिया a q c c है तो इस triangle में भी हमारा जो क्या होगा जो a q है वो q c के equal हो जाएगी so a q is equals to q c so इसका मनलब क्या हुआ जो angles इन पे present होंगे वो भी क्या होंगे वो भी equal होंगे so angle q a c will be equals to angle q c a so यह क्या हो जाएंगे हमारे equal हो जाएंगे एक दूसरे के so q a c is equals to q c a so दोनों equal हो गए हमारे now अब suppose करो मैं इनको यहाँ पे क्या मार कर रहा हूँ suppose मैं इनको मार कर रहा हूँ कि angle z है तो यह भी angle हमारा क्या हो जाएगा z हो जाएगा and next angle a q c तो यह a q c 90 degree हो जाएगा क्योंकि यह भी क्या है angle in a square and square के सभी angles क्या होते है हमारे 90 degree के equal होते है तो यहाँ पे भी मैं angle some property का use करके क्या लिख सकता हूँ z plus z plus 90 degree is equals to 180 degree तो यह हो जाएगा 2 z is equals to 180 degree minus का 90 degree so z की value आ जाएगे हमारी 90 degree divided by 2 तो यह आ गया 45 degree so यह हमारी किसकी value आ गई है z की value आ गई है now अब देखे जो bc है हमारी तो bc हमारी क्या है यह भी एक straight line है parallel line है हमारी so that means अगर मैं angle किसको add करता हूँ मैं z and y को add करता हूँ तो यह हमारा कितना आएगा 90 degree आ जाएगा so ऐसे z plus y is equals to 90 degree so z की value 45 अलड़ी आ चुकी है so y की मुझे भी यहां पर find करनी है so y की value कितनी आ जाएगी so यह भी 90 minus 45 तो y की value भी हमारी यहां पर 45 degree ही आ जाएगी so I hope बच्चो आप सभी कोई question समझ में आ गया है किस तरह से आपको question करना था so x और y दोनों value हमने आपर find कर दोगा है so बच्चो यहां पर हमारा question complete हो चुका है question number 10 so आप इस question को यहां पर note कर सकते है अपनी copy के अंदर so आज की class के अंदर हम सिर्फ इतने ही questions रखते हैं बाकी questions को question number 11 है और उसके बाद आगे questions है उनको हम next class के अंदर discuss करेंगे so बच्चो अगर आपको class अच्छी लगी सभी questions आपको अच्छे से clear हो गए है then please class को like कीजे, share कीजे अपने friends के साथ में comment कीजे and channel को subscribe कीजे so thank you बच्चो for joining this class now we will be in the next class